आज नाग पंचमी और सावनमास का साथवा सोमवार है नाग पंचमी और सावनमास की सोमवारी पर महादेव के मंदिर में पूजा अर्चना के लिए भक्तों की भारी भीड है जो सचार के अनुसार ऐसा दुरलफ संयोग 24 साल बात बना हुआ है जब सावनमास का सुनवार हो और इसी दिन नाग पंचमी का तोहार मनाया जा रहा है। जिन लोगों की कुंडली में अगर काल सर्फ दोस होता है तो वहां उन्हें आद्भगवान वरनात और नाग देवता के पुजा करने से लाव मिलता है। वहीं कुछ लोग नाग पंचमी के परंपरा मानकर भक्त सांपों को दूद पिला रहे हैं। आएए बात करते हैं सांप लेकर भूमने वाले सपेरे सेुआ है कि अगर में निकलता है तो पंदरा दिन आज जंगल उंगल फिलाते हैं उसको साथ आठ दिन रखते हैं उसके यह 15 rice को तरीका है भादा रहता कास्म खाना पड़ती है बच्चों कि हमारे घर परवार में जो बड़ी बूर्रा के बादा एन घह करका करते हैं कि तुमको Itti दिनके वाद तुमको आजाद रख देंगों कि थी रखते हैं उतनको कुछाते हैs व्नकों कुछ उर्वाने कु तो ऐसा हो नहीं कभी-कभी जैसे लाया बगड़ के खतम हो गया नहीं ऐसा नहीं होगा इसा कुछ नहीं हो पूरा ख्यार लगते हैं इनके दूद के दांत होते नहीं यह पहली बात सब्दों इसके तोड़ों तोरण तो एक हपते में फिर दुबारा जामे आते हैं अच्छा करवाने हाथें खाली उससे कुछ उससे कुछ आप लोग भी मिल जाते हैं जो चार पांट सो रुपए बाबुजी आज के दिन बस हां उसके बाद जाके चोड़ेंगे फिर उसके बाद साम को आजाद कर देंगे यहीं बगता आते हैं बहुत आदमी आजाद करवाए देते दो तीन सो रुपए देते हैं अजाद करवाए लेते हैं बस तो कब सी इसा नोक्री उक्री नहीं इसी से काम चलता वाबुजी अब को नोक्री होए हम पर भी बाबुजी तो हम भी कल लें अच्छा है यही एक हम करें रोजगार है आपका सब्सक्राइब अब खत्रा तो होता ही काल से लड़ेंगे बाबुजी खतरा तो रहेगा आज नहीं तो कभी ने कभी तो चूख खाए जाएंगी अज़ दिन जाएंगे और किया है तो खत्रों से खेलते हैं हाँ हमारा नाम हमरते हैंगे प्रभातखाबर.com विश्वास वही रवतार नहीं